हमले हुए हैं और इसमें 11 लोगों की मौत हो चुकी है 9 जून को रियासी के बाद 11 जून को कट्वा डोडा में हमला किया गया और कट्वा हमले में शामिल दो आतंकी मारे गए हैं जिसमें से एक आतंकी के पास से एक लाक रुपे कैश भी बरामत हुआ सूत्रों के हावाले से एक खबर है कि जम्मू कश्मीर में आतंकी हमले की पूरी प्लानिंग पियो के में बनाई गई थी और आतंकी हमले के बाद जून के के मंदिरों के सुरक्षा विवस्ता को बढ़ा दिया गया है ये रिपोर्ट देखिए बातर घंडे में तीन जुखों पर पाकुस्तानी आतंक्यों ने हमला किया रियासी, कट हुआ और डोडा में आतंक्यों ने नापाक हर्गत की है जिन्होंने जम्मू में खून पहाया है, उन्हें एक एकर जहनुप पहुचाया जा रहा है रियासी में आतंक्यों को घेर लिया गया है और किसी भी वक्त उनके खात्मे के खबर आ सकती है लेकिन पिछले तीन दिन में आतंक्यों ने जिस तरह से जम्मू की तीन जगों पर दहशत गर्दी की है वो बड़ी साजिश की तरफ इशारा करती है क्योंकि खूफिया सूत्रों से लगातार खबरे आ रही है कि पियोगे में पाकिस्तान ने आतंकी लॉंच पैट से भारत पर बड़े हमले की प्लैनिक की पाकिस्तान बॉर्डर से लगे हीरा नगर के सैदा सुखल काउं में दो आतंकीों ने घरों का दर्वाजा खटखटा कर पानी मंगा ग्रामीनों को शक्वा तो दर्वाजा बंद कर शोर मचाया लेकिन आतंकीों ने फाइरिंग की आतंकीों से निपटने के लिए डियाईजी और एसेसपी पहुँचे तो एक आतंकी ने उनकी गाड़ी पर फाइरिंग की और भागने की कोशिश की लेकिन दोनों आतंकीों को तलाश कर जहन्नम पहुँचा दिया गया कट्वा में मारे गए आतंक्यों के पास से बरामत सामान की एक्स्टोजिव तस्वीर न्यूस एकिन इंडिया को मिली है इस तस्वीर में खाने पीने का पूरा सामान नजर आ रहा है आतंक्यों के पास दवाईया, पेन किलर, ड्राइब फ्रूट्स, चने, चॉकलेट पार, हेंड सेट, एंटीना, एक लाख कैश, M4 कारवाई, AK-47 बरामत हुई मतलब साफ है कि आतंक्यों की लंबे समय तक यहां छिपे रहने और साजिश की प्लैनिंग के लिए आई थी दो आतंक्यों को मार्ग राया गया है और अभी सवर्च ऑपरेशन इलाके में चल रहा है यह नया इंटिटेटर्ट ग्रूप है जिसमें की इस इलाके में आया है और ज्यादा आतंक्यों की चीपोस्ट पर फाइरिंग की आतंकी हमले में पांच जवान और एक स्पेशल कुलिस अविसर खायल में हमले की जिम्मेदारी आतंकवादी संगठन कश्मीर टाइगर्स ने ली है जोडा और रियासी में हमला करने वाले आतंक्यों की चप्पे चप्पे में तलाशी ली जा रही है वहीं कट हुआ आतंकी हमले में शहीर स्यार्पियफ जवान को देश ने शत्धांज ली थी इस बीच जम्मू के नौशेरा में कुछ संदिक्द देखे गए जिसके बाद गाम वालों ने सुरक्षा बलों को जानकारी थी इसके बाद इस्थानिय पुलस और सेना ने नौशेरा में सर्च ओपरेशन शुरू कर दिया घाटी में तीन दिन में तीन आतंकी हमले महस इत्तफाक तो नहीं हो सकते लोग सबर चुनाओ के दौरान जम्मू कश्मीर में बंपर वोटिंग ने आतंकीयों की नीद उड़ा दी है उन्हें अपने वजूद और सपोर्ट बेज की चिंता होने लगी है अब जल्द ही मिधान सबर चुनाओ की बात चल रही है कुछी हफ्तों में अमर्नाथ व्यात्रा भी शुरू होने वाली है ऐसे में इन हमलों के जरिये आतंकी दहशत का माहौल बनाना चाहते हैं सांती का माहौल इलेक्शन से पहले बना हुआ था काफी दिनों से कोई घटना नहीं हो रही थी छोटी-पोटी घटनाओं के लावा जब इलेक्शन में बड़ चड़के लोगों ने हिस्सा लिया और वोट किया तो हमारे पड़ोसी देश की नीन्ध हराम हो गई और जो लोग जो ग्रुप सिर्फ इस बात का एजेंडा जलाते हैं कि भारत का विरोध कैसे किया जाए या भारत में सांती कैसे पैदा की जाए तो उन लोगों की सस्टीनेंस पे खत्रा खत्राइए